तो चलिए दोस्तों, आज का ये वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा कि कैसे आप Amibroker के लिए डेटा ला सकते हैं, फ्री लाइव एनएसई डेटा। और ये जो डेटा आएगा आपका investing.com website से, नहीं तो tradingview.com website से। सो, इसका जो तरीका मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो एक्चुअली एक डेवलपर ने एक प्लगइन बनाया है जिसके ज़रिए आप investing.com या नहीं तो tradingview.com से लाइव एनएसई डेटा आप Amibroker में डाल सकते हैं। तो इसके लिए आपको कोई पैसा भी देना नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये जो डेवलपर इसने इसका ट्रायल वर्जन एकदम फ्री बनाया है। सिर्फ एक लिमिटेशन है, इसमें आपको सिर्फ चार दिन का ही डेटा आएगा। सो अगर आप चार दिन का डेटा में खुश है तो आप ये जो प्लगइन आप फ्री के लिए यूज़ कर सकते हैं हमेशा हमेशा के लिए, और नहीं तो थोड़ा सा सब्सक्रिप्शन फ़ी दे के आप इसका फुल वर्जन भी खरीद सकते हैं। और इसमें जो डेटा आएगा आपका, ये डेटा एक्चुअली पंद्रह मिनट का कैंडल ही होगा अगर आप परचेज नहीं करेंगे तो। और अगर परचेज कर लेते हैं तो जैसे जैसे ये वेबसाइट में सोचिए investing.com में अगर एक मिनट का डेटा देता है आपका स्क्रिप्ट के लिए, अगर पाँच मिनट का डेटा देता है, तो जो भी डेटा मतलब ये वेबसाइट में अवेलेबल है वही सेम टू सेम डेटा आपको Amibroker में भी मिलेगा। तो दोस्तों चलिए देखते हैं कैसे आप ये live data free Amibroker में ला सकते हैं। तो दोस्तों ये मेरा website stockmaniacs.net में मैं एक ब्लॉग पोस्ट लिखा हूँ। तो देखिए ब्लॉग पोस्ट का नाम है get free NSE live data for AmiBroker from investing.com। तो यहाँ पे पहले थोड़ा Amibroker के बारे में दो चार बातें हम लोगों ने लिखा है, और Amibroker के ऊपर कुछ फैक्ट्स मतलब फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस भी दिया गया है। और उसके बाद देखिए दोस्तों, how to get NSE live data for AmiBroker from investing.com, ये मेन टॉपिक में हम लोग आ गए। तो यहाँ पे जो वेबसाइट से हम लोग ये डेटा का प्लगइन डाउनलोड करेंगे वो वेबसाइट का एक स्क्रीनशॉट यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे दोस्तों और ये डेटा डाउनलोड वेबसाइट का लिंक भी मैंने यहाँ पे दे दिया है, मगर यहाँ पे आपका ये सोशल लॉकर से ये बंद हो सकता है। तो सोशल लॉकर अगर एक्टिवेट रहेगा तो आपका कोई भी सोशल बटन इस्तेमाल करके यहाँ पे ट्वीट का ऑप्शन है, शेयर का ऑप्शन है फेसबुक में, और यूट्यूब सब्सक्राइब का ऑप्शन है। तो अगर सोशल लॉकर एक्टिवेट रहेगा तो ये डाउनलोड लिंक आपको दिखाई नहीं देगा, तो आप एक ट्वीट कर दीजिएगा, नहीं तो फेसबुक में शेयर कर दीजिएगा, नहीं तो यूट्यूब में सब्सक्राइब कर लीजिएगा, तो आपको ये कंटेंट ओपन हो जाएगा।
तो फिलहाल दोस्तों अभी ये शेयर ऑप्शन, ये जो कंटेंट लॉकर ऑप्शन थोड़ा काम नहीं कर रहा है, इसीलिए मैंने अभी लिंक को खोल के रखा है। तो आप तुरंत आके मेरे वेबसाइट में आके आप ये प्लगइन का वेबसाइट का लिंक ले सकते हैं और प्लगइन का डाउनलोड वेबसाइट में जा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे लिंक खोल दिया है, click here to visit the data download website. तो अगर आप यहीं पे क्लिक करेंगे तो ये डेटा डाउनलोड का वेबसाइट में आप पहुंच जाएंगे। तो दोस्तों ये है डेटा डाउनलोड का वेबसाइट। तो यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे trading view dot com real time data plugin है और investing dot com real time data plugin है और Yahoo dot com EOD data plugin भी है और बाहर का मार्केट के लिए भी एक प्लगइन है और यहाँ पे ट्यूटोरियल्स है और फैक्ट सेक्शन है। और देखिएगा डोनेशन, अगर आप ये बंदे को कुछ डोनेशन देना चाहते हैं तो डोनेशन दे सकते हैं। तो मैं चलता हूँ investing dot com real time data plugin में। तो यहाँ पे देखिए ये investing dot com real time data plugin के बारे में लिखा गया है। जैसे जैसे investing.com website में आपका चार्ट आएगा, सेम टू सेम चार्ट आपका Amibroker में भी आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिएगा मिनिमम सिस्टम रिक्वायरमेंट्स लिखा हुआ है, वो है विंडोज़ एक्सपी सर्विस पैक 3 और Amibroker वर्जन 5.27 आपको ज़रूरी है और इंटरनेट एक्सेस भी लगेगा। यहाँ पे देखिएगा known limitations, so investing.com does not provide data for all time intervals for every symbols. तो यहाँ पे देखिएगा सारे स्टॉक के लिए सारे टाइम फ्रेम अवेलेबल नहीं है, ठीक है ना, और कुछ कुछ स्टॉक के लिए वॉल्यूम इंफॉर्मेशन भी अवेलेबल नहीं है स्टॉक और कमोडिटीज़ के लिए। तो यहाँ पे देखिएगा और कुछ मार्केट के लिए डिलेड डेटा है, मगर एनएसई के लिए 100% रियल टाइम डेटा आपको मिलेगा दोस्तों। और ये देखिएगा the length of the history depends on the symbol and its time interval, मतलब जब भी आपका ये हिस्ट्री, जो डेटा का हिस्ट्री आपको मिलेगा, हिस्टोरिकल डेटा जितना मिलेगा उतना ही मिलेगा जितना आपका ये वेबसाइट में है। और दोस्तों देखिए यहाँ पे डाउनलोड डेमो वर्जन है, तो डाउनलोड डेमो वर्जन यहाँ से आप डाउनलोड डेमो वर्जन 32 बिट डाउनलोड कर सकते हैं और नहीं तो 64 बिट डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये 32 बिट डाउनलोड करेंगे और नहीं तो 64 बिट डाउनलोड करेंगे, ये आपको कैसे पता चलेगा? ये दोस्तों आपका Amibroker का जितना भी वर्जन होगा, अगर वो 32 बिट है तो आप 32 बिट का ये प्लगइन डाउनलोड कर लीजिएगा, और नहीं तो अगर आपका Amibroker 64 बिट है तो आप 64 बिट का ये प्लगइन डाउनलोड कर लीजिएगा। और यहाँ पे सिंबल इन्फो फाइल्स ओनली ये भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये दोस्तों यहाँ पे ट्यूटोरियल वीडियोस पूरा दिया हुआ है और फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस भी दिया हुआ है। तो ये तो आपका फ्री के लिए डाउनलोड हो जाएगा, आपको 15 मिनट का कैंडल मिलता रहेगा। और नहीं तो अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से परचेज भी कर सकते हैं, 20 यूरो पर कंप्यूटर आपका लगेगा।
तो दोस्तों जब भी आप ये प्लगइन को डाउनलोड करते हैं आपको क्या करना पड़ेगा मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे सोचिए आप कोई जगह में डाउनलोड किया, उसके बाद आपको Amibroker का फोल्डर में जाना पड़ेगा। सोचिए मेरा Amibroker का फोल्डर है C colon program files x eighty six AmiBroker plugins. यहाँ पे देखिए ये आपका Ami data investing dot D L L आपको ये डाउनलोड के साथ मिलेगा। तो ये Ami data investing dot D L L आपका Amibroker का प्लगइन फोल्डर में आपको पेस्ट करना पड़ेगा। और दोस्तों देखिए यहाँ पे Ami data trading view dot D L L ये भी फाइल आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप ट्रेडिंग व्यू का डेटा डाउनलोड करना चाहते हैं तो ये भी अगर आप डाउनलोड करते हैं, जो भी DLL फाइल आपका डाउनलोड होगा वही आपको Amibroker का प्लगइन्स फोल्डर के अंदर में डालना पड़ेगा। और इसके साथ वो डाउनलोड के अंदर में आपका ये फोल्डर्स भी आएगा, ये investing.com के लिए ये फोल्डर आएगा और ट्रेडिंग व्यू के लिए ये तीन फोल्डर आएगा। ये सारे फोल्डर्स को भी आपको ये प्लगइन फोल्डर के अंदर में डालना है। तो उसके बाद दोस्तों आपको डेटाबेस बनाना पड़ेगा। तो मेरा डेटाबेस तो पहले से बना हुआ है। तो देखिए फाइल डेटाबेस सेटिंग्स में जाके मैं देख सकता हूँ। यहाँ पे अगर आप investing.com का डेटा प्लगइन यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए डेटा सोर्स आप investing.com AmiBroker data plugin कर दीजिएगा। और नहीं तो अगर आप ट्रेडिंग व्यू से डेटा लेना चाहते हैं तो trading view dot com AmiBroker data plugin आप सिलेक्ट कर दीजिएगा। जब भी आपका ये DLL फाइल आप ये Amibroker प्लगइन्स फोल्डर के अंदर में डालेंगे तो ये डेटा सोर्स में आपको ये दोनों चीज़ दिखाई देगा। और दोस्तों ये यहाँ पे लोकल डेटा स्टोरेज इसको एनेबल करके रखिए। और नंबर ऑफ बार्स यहाँ पे मैं तो ढाई लाख का नंबर ऑफ बार्स करके रखा हूँ। और बेस टाइम इंटरवल मेरा तो ये परचेज किया हुआ वर्जन है इसीलिए मैंने पाँच मिनट रखा है। मगर आप अगर ये फ्री वर्जन यूज़ करना चाहते हैं, ट्रायल वर्जन यूज़ करना चाहते हैं तो आपको ये पंद्रह मिनट करना पड़ेगा। तो ट्रायल वर्जन के लिए आपको ये पंद्रह मिनट ही करना पड़ेगा। और दोस्तों यहाँ पे देखिए इंट्राडे सेटिंग्स मेरा जैसा जैसा है, मैंने यहाँ पे शो डे सेशन ओनली करके रखा हूँ। यहाँ पे स्टार्ट 9:15 और एंड 15:30। और यहाँ पे डेली टाइम कंप्रेशन यूजेस ये लोकल टाइम है। यहाँ पे मेरा अलाउ मिक्स्ड ईओडी और इंट्राडे डेटा किया हुआ है। और यहाँ पे request data on save external RT sources only यहाँ पे भी क्लिक किया हुआ है। यहाँ पे देखिए दोस्तों टाइम शिफ्ट यहाँ पे मैंने ज़ीरो करके रखा है, मगर मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ, मगर ये कॉन्फ़िगर में एक्चुअली आपको ये टाइम शिफ्ट देना पड़ेगा कॉन्फ़िगर में, क्योंकि एक्चुअली जो डेटा आएगा वो आपका जीएमटी के हिसाब से आएगा, मतलब ग्रीनविच मीन टाइम के हिसाब से आएगा। तो इंडिया में अगर आप है तो इंडिया is GMT plus five thirty, तो यहाँ पे आपको जीएमटी शिफ्ट, तो इसको आपको प्लस फाइव पॉइंट थ्री ज़ीरो करना है। तो इसको मैं अभी ओके कर देता हूँ, इसको भी ओके कर देता हूँ। यहाँ पे देखिएगा आपको पूछेगा please note that specifying high number of bars to load is allowed but can significantly degrade the performance, इसको आपको ओके करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए मेरा ये लाइव डेटा आना चालू हो जाएगा जब भी आपका मार्केट खुला रहेगा। अभी तो मार्केट फ़िलहाल बंद हो गया, तो जब भी मार्केट खुला रहेगा तो आपको पहले ये सिंबल डालना पड़ेगा। सिंबल कैसे आप डाल सकते हैं मैं इसको भी आपको दिखा देता हूँ। तो सिंबल डालना पड़ेगा और सिंबल डालने के बाद ये डेटा आपका आना चालू हो जाएगा। तो मैं चलिए, ये तो मेरा परचेज़ किया हुआ वर्जन है, ये investing.com का वर्जन। आपको अगर परचेज़ नहीं करेंगे तो आपको कैसे दिखाई देगा वो मैं दिखा देता हूँ। मैं ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम का प्लगइन में चलता हूँ। तो ये मेरा रिसेंट डेटाबेस से मैं ट्रेडिंग व्यू 15 मिनट्स में ले लेता हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं इंट्राडे 15 मिनट कर देता हूँ, क्योंकि मैं अगर 5 मिनट भी करके रखूँ ये यहाँ पे मेरा सिर्फ 4 दिन का डेटा और 15 मिनट का बार ही मिलेगा। और देखिए दोस्तों, चलिए मैं देखता हूँ सिंबल्स। मैं यहाँ पे मेजर वर्ल्ड इंडेक्सेस है, यहाँ पे मैं निफ्टी ले लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये मेरा अनरजिस्टर्ड वर्जन है, तो इसीलिए मेरा एक पॉपअप यहाँ पे आ गया, तो मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए दोस्तों निफ्टी का चार्ट आ गया, आज का निफ्टी का चार्ट 15 मिनट का डेटा का बार। और सोचिए मैं ये चार्ट में बैंक निफ्टी देखना चाहता हूँ, तो यहाँ से मैं बैंक निफ्टी कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए बैंक निफ्टी का भी डेटा आ गया। तो दोस्तों फिलहाल ट्रेडिंग व्यू में निफ्टी और बैंक निफ्टी का तो वॉल्यूम अवेलेबल है नहीं, इसीलिए नीचे वॉल्यूम का ऑप्शन नहीं आ रहा है। मगर आप अगर कोई भी स्टॉक में जाएंगे, सोचिए एनएसई में, सोचिए आप कोई भी स्टॉक, सोचिए अदानी पावर, तो अगर आप अदानी पावर लेंगे तो देखिए यहाँ पे अदानी पावर का चार्ट आ गया और इसमें वॉल्यूम भी है। तो ऐसे करके आप कोई भी सिंबल को ला सकते हैं और Amibroker में कोई भी आप इंडिकेटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, आपका Amibroker में जो भी इंडिकेटर है। तो अभी तो फिलहाल एनएसई का मार्केट बंद है, मगर मैं आपको कैसे सिंबल आप ऐड कर सकते हैं, मैं सोचिए एक बाहर का मार्केट का कोई सिंबल ऐड करता हूं जिसमें अभी बाजार खुला हुआ है।
तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे डाउनलोड और आइडल दिखाएगा, मतलब जब भी आपका डेटा डाउनलोड हो रहा है, डाउनलोड का चेकिंग हो रहा है, तब भी यहाँ से डी डब्ल्यू एल डी दिखाएगा और जब भी ये आइडल होगा तो ये इसमें आपको आइडल दिखाएगा। तो यहाँ पे आप राइट क्लिक कीजिए और यहाँ पे इंपोर्ट सिंबल इन्फो इसको क्लिक कीजिए। यहाँ पे देखिए हम लोग एमी डेटा investing के अंदर में हूँ, मगर अभी हम लोग ट्रेडिंग व्यू का डाटा लाएंगे, तो इसीलिए यहाँ पे देखिए मैं इंडाइसेस में चला गया और यहाँ पे यूएस इंडाइसेस है, मेजर वर्ल्ड इंडाइसेस है, तो मैं मेजर वर्ल्ड इंडाइसेस ले लेता हूँ। और मेजर वर्ल्ड इंडाइसेस में हम लोग यहाँ से डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज ले लेते हैं और यहाँ से और एक इंडेक्स लेते हैं हम लोग, सोचिए एफ टी ए सी या ऐसा कोई इंडेक्स हम लोग ले लेते हैं, एक सेकंड देख लेता हूँ। सोचिए डैक्स है, यहाँ पे डैक्स, ये दोनों डाउ जोन्स और डैक्स ले लेते हैं। इसको ओके कर देते हैं, इसको स्किप करते हैं। तो देखिए one symbol info added updated, okay कर दिया, okay okay. Actually Dow Jones मेरा पहले से है इसीलिए लेगा नहीं डाउ जोन्स। तो मेजर वर्ल्ड इंडाइसेस में देखिए डैक्स आ गया, तो यहाँ पे हम लोग क्लिक करते हैं डैक्स के ऊपर, देखते हैं डैक्स का डाटा अपडेट हो रहा है या नहीं। देखिए ये डैक्स का चार्ट चल रहा है अभी, देखिए यहाँ पे लाइव डेटा भी आ रहा है चौदह हज़ार सौ पॉइंट थ्री ज़ीरो ऐसे करके आपका लाइव डेटा आ रहा है। तो वैसे आपका इंडियन मार्केट में भी लाइव डेटा आएगा, देखिए ऐसे लाइव डेटा आ रहा है आपका। सो ऐसे करके आप लाइव डेटा दे सकते हैं इंडियन मार्केट के लिए भी। तो दोस्तों अगर ये प्लगइन के बारे में पूरा जानकारी चाहिए तो आप ज़रूर मेरा ये ब्लॉग पोस्ट में आ जाइएगा। यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप गाइडेंस दिया हुआ है कैसे आप डेटा डाउनलोड करेंगे और ये डेटा कैसे आप लाइव मार्केट में इस्तेमाल कीजिए। और दोस्तों ये मेरा जो डाउनलोड साइट है इसमें भी पूरा ट्यूटोरियल्स और फैक्ट्स दिया गया है, तो यहाँ पे भी आपको ये सारे सब कुछ ये ट्यूटोरियल्स और फैक्ट्स मिल जाएगा। तो एक बार ये साइट में आप आ जाते हैं तो यहाँ से आप प्लगइन भी डाउनलोड कर सकते हैं और प्लगइन के बारे में ज़्यादा जानकारी भी ले सकते हैं। तो दोस्तों अगर चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना मत भूलिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दीजिएगा। तो दोस्तों मैं फिर से हाजिर होता हूँ आपके सामने मैं दूसरा कोई वीडियो लेके। ये वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा आपका दोस्तों और रिलेटिव्स के साथ। कमेंट ज़रूर कीजिएगा कैसे मैं वीडियो बना रहा हूँ, इसके ऊपर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और जब तक ना मैं नया वीडियो लेके आपके सामने हाजिर होता हूँ, मेरे को आज्ञा दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।